Hello YouTube family, good afternoon. कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं अनुपमा स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel Anupama vlogs and beauty में। और पीछे आप लोग देख सकते हैं कितना रायता फैलाया है मैंने। <laughs> तो ये मेरा बेड है और इसमें ये सारा सामान रहता है और इसमें से मैं कुछ सामान छाँट दूंगी क्योंकि वो बिना काम का इसमें रखा हुआ है कि अब इस्तेमाल होगा, अब, अब इस्तेमाल होगा, कभी ज़रूरत पड़ेगी, बट कभी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और बहुत दिन से ऐसे मतलब वो सब चीज़ें पड़ी हुई है, तो कुछ मैं सामान छाँट दूंगी और कुछ सामान इसमें है, जैसे ये ठंडी के कपड़े हैं, कंबल वगैरह, तो वो सब इसमें रहते हैं। तो वो सब मैं बाहर धूप दिखाऊंगी, धूप दिखाने के बाद मैं इसमें रखूँगी। और अभी मैं इसकी कर लेती हूँ सफाई, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो कितना मतलब सामान है। तो चलिए फटाफट से मैं अपना काम कर लूँ। सो फ्रेंड्स, तो देखिए हमने बेड को भी बहुत अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है क्योंकि इसमें छोटा मोटा मतलब कूड़ा करकट गिरा हुआ था। और, और सारे कपड़े जो मतलब डालने थे और जितना जगह था बाहर उधर मैंने डाल दिया है कपड़ा धूप दिखाने के लिए। वो कंबल वगैरह मोटे मोटे चादर थे सारे, ठंडी के ही वो थे। और ये देखिए इसमें से बहुत सारी चीज़ें भी मतलब मिली है। देखिए ये झोला है और ये गाढ़ा भंडार का झोला है, अब बिल्कुल नया नया ही है, पता नहीं कैसे इतना सारा है। तो इसको मैं रख लूँगी अपने पास क्योंकि कहीं जाओ ना तो पैकिंग वैकिंग करो तो फिर ज़रूरत पड़ती है पॉलीथीन और ऐसे बैग की, तो उसमें वो रखने के काम आएगा। और बाकी जो फालतू का है देखिए मैं इस बोरे में भर रही हूँ फेंकने के लिए, तो मैं इसे रख दूँगी रोड पर, तो कूड़ा उड़ा वाला आएगा उठा ले जाएगा। और अभी ये सब भी मैं डाल दूँगी बाहर और अच्छी तरह से धूप दिख जाएगा। और ये भी कालीन है, इसको भी बाहर डालना है क्योंकि बरसात के मौसम में ना कपड़े जब ऐसे रखे रहो ना तो बड़ी अजीब सी स्मेल आने लगती है। तो दो तीन बार बरसात के टाइम में धूप दिखा देना चाहिए रखे हुए विंटर के कपड़े जो होते हैं।
और मैं तो अपनी साड़ियाँ वगैरह भी धूप में दिखाती हूँ, वो सब भी मतलब डाल देती हूँ, धूप दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इसमें ना एक दरी बिछा दिया है नीचे और फिर उसके ऊपर से मैं ये सामान रख रही हूँ। और इसमें ना मतलब <laughs> बेड खोलने में बहुत सारा मतलब ऐसे कुछ सामान भी मिला, टोपी वगैरह रखा था दो तीन न्यू, वो सब मिला था उसमें मुझे। मैं सोची कि चलो मैं रख लेती हूँ और निकाल दिया था मैंने उसको कि जब पीहू को स्कूल से लेकर आती हूँ ना तो बहुत तेज़ की धूप लगती है, तो पीहू को लगाने का मतलब काम आएगा वो टोपी। और कुछ सामान जो ऐसे थे तो वो मैंने इसमें रख दिया है जिसको धूप नहीं दिखाना है। और इसमें से देखिए मुझे एक झोले में मुझे क्या मिला पता है? <laughs> पीहू का पुराने कपड़े जो होते हैं ना, मतलब पुराने क्या वो छोटे हो गए थे जो। और देखिए ये छोटे पर का मैं इनका बिस्तर बनाई थी। पीहू बच्चे नहीं होते हैं कि मतलब लेटाने उटाने के लिए बिस्तर बनता है, तो वही मैंने बनाया था। <laughs> अब बहुत अच्छा लग रहा था मुझे, उनके छोटे छोटे से कपड़े मिल रहे थे। देखिए पीहू के कितने छोटे से, अभी वो सात साल की हो गई है। <laughs> ये उसका तकिया है, जब वो पैदा हुई थी बिल्कुल छोटी सी तबका है। और ये वो है बिस्तर है, नहीं जो पॉलीथीन वाला आता है, बच्चे टॉयलेट वगैरह करते हैं तो फिर वो बेड नहीं गीला होता, वो वाला है। इसको भी मैंने रखा हुआ है संभाल के। <laughs> और कुछ कुछ चीज़ें मैं रखी हूँ पीहू का कि मतलब वो बड़ी होगी ना तो देखेगी कि मेरे इतने छोटे छोटे कपड़े, सामान। <laughs> उसका पहला शूज़, पहला कॉपी, पहला पेन क्या लेकर गई थी वो बैग, मतलब प्ले ग्रुप में मैंने उसको डाला था, वो सब मैंने सब रखा हुआ है कि वो बड़ी होएगी तो देखेगी। और जब बड़े हो जाओ तो छोटे पर का सामान, अपना कपड़ा वगैरह कुछ देखो तो बड़ा अच्छा लगता है। <laughs> मम्मी भी हमारी मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें रखी रहती थी तो दिखाती थी तो बहुत अच्छा लगता था, तो वही मैंने सोचा कि मैं भी रखूँगी। और ये सब देखिए कुछ गिफ्टेड चीज़ें हैं, ये थर्मस है और ये टिफ़िन वगैरह है, बिल्कुल न्यू ही है और ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि बहुत सारे बर्तन वैसे ही रहते हैं, तो वो सब मैंने रखा है। देखिए ये सारे मैंने इधर कपड़े बाहर डाल दिए हैं और ये सब फेंकने वाला है। तो अभी देखिए कपड़ों को मैंने सुखा लिया है, करीब चार बज रहा है, तो मैं आ गई हूँ कपड़े फोल्ड कर कर के बेड में रखने के लिए। और अम्मा मेरी दिन में यहीं पर लेटती हैं, तो वही लेटी हुई थी ऐसे ही बिना बिस्तर के उस पर लेट गई थी, क्योंकि ससुर जी मेरे उस रूम में बहुत तेज़ पंखा वगैरह चलाए रहते हैं और इनको मतलब बहुत तेज़ पंखा वंखा में मतलब ये नहीं रहती हैं, इनकी हड्डियाँ वगैरह दर्द करती हैं, तो ये यहीं पर आ कर के लेट जाती हैं ड्राइंग रूम में ही। तो देखिए सारे ये सब सूख गए हैं, तो मैं वही बस फोल्ड करके अब रख रही हूँ। और करीब मैंने इसमें दो, डेढ़ दो घंटे लग गए थे, दो घंटे तो लग गए थे ये पूरा करने में। और मैंने बहुत सारे क्लिप्स तो काट दिए हैं क्योंकि वीडियो बहुत सारी मतलब बहुत बड़ी हो जाती। तो ये देखिए वही है विंटर का ये कंबल वगैरह सब है।
और सोफ़े हमारे ढके हुए हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि क्यों ऐसे मतलब ढके हुए हैं। तो पता है यहाँ ना ये हमारा ड्राइंग रूम जो है ना यूज़ ही नहीं होता है। तो जब गेस्ट वगैरह आते हैं ना तभी यूज़ होता है। तो जब वो लोग आते हैं तभी ये हटता है। और बहुत ज़्यादा इधर कोई बैठता ही नहीं है लॉबी में, और सब कोई अपने रूम में ही मतलब बैठता है, तो इसीलिए ढके रहते हैं। तो देखिए ये सारा सामान हमने अच्छे से फोल्ड करके रख दिया और बेड बिल्कुल खाली हो गया था। उधर साइड का बेड बिल्कुल खाली है और इधर थोड़ा भरा हुआ है। बहुत सारा सामान हमने मतलब हटा दिया था। अब बेफिजूल रखा ही हुआ था। ऐसे मतलब फालतू का चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि इस चक्कर में हम लोग रखे रहते हैं कि आज काम आएगा, आज काम आएगा। और मैं पता है इस बेड में जितनी भरी सारी चीज़ें थी मेरे, मैं जब शादी होकर के आई थी तब भी से रखा हुआ था और कभी आज तक इस्तेमाल नहीं हुआ। तो वही मुझे मतलब बड़ा गुस्सा आ रहा था, रखा हुआ रहता है और ये सब चीज़ें मतलब ज़रूरत होती नहीं है, फिर भी भरा हुआ है बेड, फालतू का जगह लिया है, तो इसीलिए हटा दिया मैंने वो सब सामान। उसके बाद से मैं इधर जब मैं उधर काम कर रही थी ना तो मशीन में मैंने कपड़े भी डाले थे, तो वो मैंने धुल लिया और दो बाल्टी और बहुत ज़्यादा कपड़े थे आज <laughs> तो इसको मैंने धुल लिया, सुखा लिया है। मैं जा रही हूँ बाहर डालने। और अभी देखिए ये रात का टाइम है और ये वीडियो ना कल दोपहर की है, ठीक है। तो आज अपलोड कर रही हूँ और आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ मॉर्निंग में। तो देखिए मैं शाम को रा, रात में जैसे खाने में क्या बनाया था पता है मैंने? <laughs> daal ka dulha. आप लोग के वहाँ क्या कहते हैं इस रेसिपी को? यहाँ लखनऊ में तो दाल का फरा भी कहते हैं, बट हमारे वहाँ गांव में daal ka dulha कहते हैं। तो इसकी रेसिपी मैं शेयर करूँगी आप लोग के साथ। फ़िलहाल ऐसे ही मैं अभी दिखा दे रही हूँ किस तरह से मैंने इसको बनाया। ये बहुत अच्छा लगता है, एक सादा सादा बनता है और एक मसाले वाली बनती है। तो मैं मसाले वाली तो नहीं बना रही, बट हाँ मैंने मसाले में क्या यूज़ किया है बता दूँ। हल्दी और टमाटर, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च और दाल जो है ना कढ़ाई में मैं पका रही हूँ और उसी पकते हुए दाल में इसको डालना होता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और दो तीन तरह से ये बनता है, तो मैं किसी दिन इसकी रेसिपी शेयर करूँगी अगर आप लोग कमेंट करोगे तो। और बहुत ही ज़्यादा मतलब टेस्टी लगता है। और शाम को मेरे वहाँ मतलब मैं भी नहीं खाती, हस्बैंड भी नहीं खाते ना, तो हल्का फुल्का ही कुछ बनाना होता है। तो वही मैं अपनी अम्मा से पूछी थी तो बताई कि यही बना दो, तो मैंने यही बना दिया। देखिए दो तरह से ये बनता है, एक तो मैं रोटी बना करके और उसको बीच से चाकू से काट करके चार ऐसे करके फिर बनाती हूँ, और वही ऐसे जो पूड़ियाँ बनती है ना गोल गोल, वैसे छोटे छोटे लोई की पूड़ियाँ बना करके भी ये बनता है। तो जिसको जैसा आसान पड़ता है वो बनाता, मुझे तो वही वाला आसान लगता है तो वही मैं बनाती हूँ। ये देखिए अभी मैं बना रही हूँ और ऐसे गोल गोल करके इसको ऐसे इसका शेप देते हैं ताकि बीच बीच में छेद रहता है ना, तो इसमें जो दाल वगैरह मसाले वगैरह होते हैं वो इसमें चले जाते हैं, तो बहुत अच्छी तरह से मतलब ये हो जाता है। देखिए पके हुए दाल में इसको डालते हैं जब दाल में उबाल आ जाती है। सो फ्रेंड्स, तो तो मैं वीडियो को यहीं पे करूँगी एंड और आज की वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर और हमें भी सपोर्ट करिए, आप लोगों से बहुत ज़्यादा उम्मीद है, बिना आप लोगों के सपोर्ट के कुछ होगा ही नहीं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारी हज़ार के फैमिली कंप्लीट कर दीजिए। तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और लाइक भी कर दीजिएगा, कमेंट भी करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय फ्रेंड्स।